Hello friends, welcome to my channel birding moms. Friends, आज हम जा रहे हैं कसार देवी मंदिर जो कि अल्मोड़ा में है और हम निकले हैं हल्द्वानी से और अभी पहुँचे हैं हम कैंची धाम। ये मंदिर आप यहाँ देख सकते हैं। हम पहुँच गए हैं अभी अल्मोड़ा। हल्द्वानी से अल्मोड़ा पहुँचने में हमें साढ़े तीन घंटे लगे और अब जहाँ हमने स्टे लिया है वहाँ पहुँच गए हैं। ये कसार देवी मंदिर के पास ही है, तो अल्मोड़ा शहर से पंद्रह मिनट की दूरी पर है ये। अभी सामान हमने अपनी गाड़ी पर ही रखा है, तो पहले हम चेक इन कर लें। और ये है मम्मा लाइफ, हाथ में दो डायपर लिए और बोतल्स लिए। तो अभी हम पहले चेक इन करेंगे। अभी बच्चे मेरे सो रहे हैं, तो मैंने सोचा एक बार जल्दी से रिजॉर्ट का ओवरऑल व्यू कैप्चर किया जाए। और चलिए अब ऊपर चलते हैं डाइनिंग एरिया में। और ये एकदम रूफ टॉप पे दिन का वक्त है तो काफी तेज धूप है। हम शाम को जाएँगे मंदिर में दर्शन करने। ये है ऐपण आर्ट, उत्तराखंड का फेमस। मुझे भी बनाना आता है, हम घर पे बनाते हैं। और ये कुछ बाहर का नज़ारा रूम से। बच्चे सो रहे हैं इसलिए इस टाइम पे मैं वीडियो बना रही हूँ। और साढ़े चार पाँच बजे के करीब हम निकलेंगे मंदिर को।
हमने अपनी गाड़ी यहाँ पे पार्क कर दी है और अब हम जा रहे हैं मंदिर की तरफ़। पार्किंग आपको यहीं पे साइड में करनी पड़ेगी और वो रहा ऊपर मंदिर। कम कम। चलो।
कितने ऊपर जा रहा है।
देखो वाह। चलो आजा। चलो चलो चलो। और ये हमारी छोटी पापा को परेशान करते इसको करेंगे। हमने माता के दर्शन कर लिए हैं और हम मंदिर से बाहर निकले तो हमें मिले यहाँ पे बहुत सारे मंकीज।
मंकी बाइट कर लेगा।
और अब हम जा रहे हैं ऊपर शिवालय की तरफ़।
मंकी को डिस्टर्ब नहीं करना है मंकी को डिस्टर्ब नहीं करना है।
ठीक है। क्योंकि वो खाना खा रहा है। तो हम वो खाना
जय माता दी। और ये माता का मंदिर और ऊपर है शिवालय, महादेव का मंदिर। लोग मेडिटेशन करते हुए यहाँ ग्रेविटेशनल फोर्स बहुत हाई है। तो लोग मेडिटेशन करते हुए और ये नीचे माता का मंदिर जहाँ से अभी हम आए। ये घंटियों की आवाज़ जो पहाड़ों में गूंजती है ना, इसका एक अलग ही सुकून है। और यहाँ पर मेरे हस्बैंड मेडिटेशन करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मेरे बच्चों ने किया इसको भंग। और यहाँ मेरे बच्चे नंदी महाराज के कान में अपनी विश मांग रहे हैं, जूस, आइसक्रीम, चॉकलेट। अगर आप कसार देवी टेंपल गर्मियों में विज़िट कर रहे हैं तो या तो आप अर्ली मॉर्निंग आए या फिर आप शाम के वक्त दर्शन करने आए, दिन में क्योंकि बहुत धूप होती है। और ये मंदिर से उतरकर सब लोग यहाँ पे चाय मैगी ले रहे हैं।
और यहाँ पे चाय मैगी की डिमांड हो रही है। हम मंदिर से निकल चुके हैं और ये रहा हमारा रिजॉर्ट जो नीचे एकदम लाइट वाला दिख रहा है।
बहुत अच्छा डेकोरेशन एंड लाइटिंग की हुई है तो रिजॉर्ट काफ़ी सुंदर लग रहा है दिखने में। अभी डिनर करने के लिए आए हैं हम और बच्चे मेरे फ्लोर पे बैठ के खेल रहे हैं।
आप दोनों क्या कर रहे हो नीचे बैठ के?
शूज़ निकालना।
और यहाँ पर मैंने मंगाया है पहाड़ी खाना, मडवे की रोटी, मटकी चुरकानी, भाँग की चटनी, भात। ये है बुरांस का जूस।
अब हम लोग का डिनर हो गया और अब हम जा रहे हैं सोने के लिए। और ये बहुत ही शांत और खूबसूरत सा सुबह का नज़ारा।
What are you watching? चलो किशु, अब हम जा रहे हैं चितई गोलू देवता मंदिर।
चितई गोलू देवता जी का मंदिर यहाँ से 20-25 मिनट की दूरी पर है और उसके बाद हम निकलेंगे जागेश्वर धाम के लिए, जो कि इस लोकेशन से डेढ़ घंटे की दूरी पर है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और थोड़ी भी हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो का पार्ट टू ज़रूर देखें जागेश्वर धाम की जर्नी के लिए। Thank you so much for watching this video और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.